नमस्कार डिलिशिस भोजन विद संगीता चैनल में स्वागत है आपका तो दोस्तों आज हम बहुत ही मज़ेदार रेसिपी बनाने वाले हैं और बहुत फटा-फट से बन जाएगी तो यह लिया है मैंने एक कप गेहु काटा आप गेहु के आटा की जगे पे आप मैदा ले स सकते हैं तो हम कि डाल देंगे सबसे पहले कि यह चौथाई कप मैंने लिया है दही कि दो चमच होगा चमच से नापेंगे तो दो चमच होगा और डाल देंगे हम एक चमच रिफाइन ओयल और अच्छे से मिला लेंगे पहले हम और यहां पर डाल देंगे हम चौथाई चमच से भी कम यानि कि दो चुटकी के करी नमाक और पहले अच्छे से हम मिला लेंगे तो दोस्तों मैंने बहुत अच्छे से मिला लिया है सारी सामगरी को और अभी हम डाल देंगे यहां पर धनिया के पत्ते, तो थोड़ा सा ज्यादा धनिया जाएगा, और पानी डाल कर हम, थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, और सक्त सा थोड़ा सा न सक्त हो, और न ज्यादा धीला, ऐसा डो हम बना कर त्यार करेंगे, डो बना लिया है हमने, और थोड़ा सा तेल, इस तरह से हा हम 10 मिनट के लिए rest देएंगे तो दोस्तों ये लिया है मैंने पपीता ये कच्चा पपीता है और सबसे हो पपीते का चिलका उतार लेंगे हैं तो दोस्तों मैंने साप करके अच्छे से धो लिया है ये इधर का एरिया पुरा हरा वाला निकाल देना और जो बीज होते हैं ये var ट ना नहिए तो फर ये कड़वा लनता है थाने में तो ये जो एकदब महिन वाला ग्रेटर है इसी से हमें ग्रेट करना है तो दोस्तो मैंने ग्रेट कर लिया है और पपीते को ग्रेट करने के बाद इसमें जो पानी होता है एक्स्ट्रा इस तरह से हम निकाल लेंगे यह देखिए इस तरह से निचोड़कर अच्छे से हम निकाल लेंगे तो दोस्तो हमने अच्छे से पानी निकाल लिया है इसमें कुछ चीजे मिलाएंगे लेकिन अभी नहीं तो सबसे पहले हम देख लेते हैं हमारा टो दस मिनट हो चुका है और यह देखिए बहुत अच्छे से रेस्ट लेकर बिलकुल सॉप्ट हो गया है यह देखिए तो एक और जिस तरह से हम रोटी बनाते है ना रोटी से थोड़ा सा मोटा हमें रोटी बनाना है तो यह मैंने थोड़ा सा ज्यादा लिया है अभी हम इस तरह से रोल करके कट करके निकालेंगे यह देखिए थोड़ा सा आटा लगा लेंगे आटा यह मैदा यह देखिए इस तरह से हम पहले बेल लेगे तो दोस्ते मैंने बेल कर त्यार कर लिया है और देखिए ठीकनेस ऐसी होनी चाहिए बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है हमें और बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है तो हम सबसे पहले जो यह हमने पपीते को ग्रेट करके रखा है, डाल देंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी ब्लैक पेपर पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर और थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे हम, लाल मिर्च का पाउडर थोड़ा सा और डाल दे रहे हैं थोड़ा चटपटा बनाने के लिए और ये लिया है मैंने एक से दो चुटकी अजवाइन अगर अजवाइन खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इसमें हींग डाल सकते हैं हींग का फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है तो धनिया पती आप डाल सकते हैं लेकिन धनिया पती मैंने आटे को डो बनाते हम हाथों से इसके थोड़ा सा निसान इस तरह से बना देंगे ताकि स्टफिंग रखते समय हमें कोई दिक्कत ना हो कि चाकु से भी आप बना सकते हैं और थोड़ा थोड़ा स्टफिंग हम इस तरह से रख देंगे कि बहुत टेस्टी लगता है दोस्तों बच्चों को या फिर बड़ों को भी आप टिफिंग में दे सकते हैं इस नास्ते को और यह जो दूसरा हमने रोटी बेल कर त्यार किया है यह इस तरह से उठाएंगे और इसके उपर रख देंगे इस तरह से कट लगा लेंगे हम इस तरह से थोड़ा थोड़ा अलग कर देंगे अभी और एक काटे वाला चमच लेंगे अभी हम यहां पर और इस तरह से थोड़ा सा अच्छे से हम चिपका देंगे चुकि देखने में भी काफि कुपसूरत लगेगा तो सारे पर हम इसी तरह से काटे वाले चमच की सहायता से इस तरह भुमा भुमा कर चिपका देंगे और सामने से भी कूलियों की मदद से हम इस तरह से दबा देंगे थोड़ा सा शेप भी आ जाएगा और पूरा बंद भी हो जाएगा तो दोस्तों देखिए हमने बना लिया है और कितना खुबसूरत लगता है और लग रहा है खाने में भी उतना ही टेस्टी और उतना ही हैल्डी है ये तो चलते है गैस की तरफ तो दोस्तो ये पैन रख दिया है मैंने और तेल रख दिया है गरम होने के लिए तो तेल हमारा गरम हो दरत एगे आपसे पतने देंगे तो दोस्तों एक तरफ से हमारा नास्ता जो है वो पॉल गया है तो हम पलट लेते हैं दीरे से यह देखिए इस तरह से भी पलट लेंगे और इस तरह से भी पलट लेंगे तो दिमी दिमी आज पर पता लेंगे तो दोस्तों नास्ता हमारा बनके त्यार हो गया है यह देखिए कितना बढ़िया सा कलर आया है तो इसी तरह से पहले सारा हम बना लेंगे यह देखिए देखने में भी कितना खुबसूरत लग रहा है और सारा बना लेते हैं तो दोस्तों लाजवाब नास्ता हमारा बन के त्यार हो गया है और बहुत कुरकुरा बनता है दोस्तों यह देखिए और बहुत टेस्टी भी लगता है और मिंटों में बन जाता है बहुत जादा ताम जाम करने की कोई जरूरत नहीं होती है तो आप रायते के साथ अचार के साथ या अपनी मन पसंद किसी भी चटनी के साथ सब कर सकते हैं खा सकते हैं तो मैंने रायते के साथ सब किया है, दही क्या रायता बनाया है मैंने, और बहुत टेस्टी लगता है अप सुभे नास्ते में, शाम को हलकी फुलकी भूक में या टिफीन में बच्चों के टिफीन में बना कर देंगे तो एक हेल्दी आप्सन है, तो आप जरूर इस रेसीपी उडिए को एक पार ट्राइ करें, अगर मेरी रेसीपी में आपको कुछ भी अच्छा लगाएं तो प्लीज आप मुझे प्लिम्स पोर ओक्स में लिक कर जरूर बताए, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें, फ्रेंड के साथ शेयर करें, फैमली के साथ शेयर करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए प्लीज दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो देखने के लिए आपका दन्यवाद